gram panchayat chunav में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बताएंगे कि यूपी में जो panchayat chunav होना है, प्रधानी का चुनाव होना है, उससे रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आज हमारे पास इकट्ठा हो पाई है। तो मैं सोचता हूं कि आपको यह जानकारी अपने वीडियो के माध्यम से उपलब्ध करवाऊं, ताकि आप सचेत रहें, सतर्क रहें और अपने चुनावी कैंपेन को जारी रखें और किसी भी प्रकार की भ्रामक अफवाहों से दूर रहें। शुरुआत करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल पर अगर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाली बटन दबा दीजिए, ताकि इस तरह की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। यूपी में जो pradhani chunav होना है, इसके लिए संभावित डेट और आरक्षण, इन दो प्रश्नों को लेकर के आप लोग काफ़ी उत्सुक रहते हैं। आपकी उत्सुकता को देखते हुए मैंने पंचायती राज विभाग और राज्य निर्वाचन आयोग की वेबसाइट खंगाला, तो वहाँ से और बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल और वेबसाइट के माध्यम से ये कुल मिला जुला करके एक आंकड़ा मिला कि यूपी में जो प्रधानों का चुनाव है वो अप्रैल माह के फर्स्ट वीक से स्टार्ट होगा और थर्ड वीक के पहले समाप्त हो जाएगा। क्योंकि वहाँ पर एक बड़ी वजह है। बड़ी वजह यह है कि अप्रैल के तीसरे सप्ताह के बाद से, यानी 24 अप्रैल से उत्तर प्रदेश बोर्ड परीक्षा भी शुरू होने जा रही है, जिसके नाते समस्त प्रकार के अधिकारी परीक्षा के इतने बड़े कार्यक्रम में व्यस्त रहेंगे। चुनाव भी उन्हीं अधिकारियों के माध्यम से संपन्न होगा और परीक्षा भी उन्हीं अधिकारियों के माध्यम से संपन्न होगा। तो ऐसे में दोनों चीज़ों को एक साथ करवाना असंभव है और इस नाते ये एक आंकड़ा निकाल करके महसूस किया गया कि यूपी में जो gram panchayat chunav है वो बोर्ड परीक्षा के पहले ही संपन्न हो जाएंगे, उसके बाद बोर्ड परीक्षा होगी। ठीक है, तो ये बोर्ड परीक्षा से संबंधित डेट के बारे में मैंने आपको एक अनुमान बताया, ये कोई फिक्स नहीं है, लेकिन निन्यानवे परसेंट आप इसको फिक्स मान करके चलिए। इसके अलावा आरक्षण वाली बात अगर हम करें तो आरक्षण को लेकर के आप सभी लोग काफ़ी ज़्यादा उत्सुक हैं और परेशान हैं। तो आपकी परेशानी का हल 10 मार्च से शुरू हो जाएगा, यानी 2 मार्च से लेके 8 मार्च के बीच में आपत्ति दर्ज करने का जो समय है, जब वो समाप्त हो जाएगा, उसके बाद तो फाइनल आरक्षण सीट वाली लिस्ट आपको कहीं ना कहीं से उपलब्ध हो ही जाएगी, चाहे ब्लॉक के स्तर पर, चाहे ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से, न्यूज़ चैनलों के माध्यम से, अखबारों के माध्यम से। तो आप इन चीज़ों को लेकर के परेशान मत रहिए कि 2005 में ये सीट थी, 2010 में वो सीट थी, 1995 में ये थी, तो अब की बार क्या चांस है।
चांस वही है जो एक नियम के तहत होगा। अगर आपको नियमावली पता है तो उसके अनुसार अंदाज़ा लगाइए, और अगर नहीं पता है तो टेंशन में मत रहिए, क्योंकि आपका यह टेंशन आपको कई कदम पीछे लेकर जा सकता है। तो इस नाते भ्रामक न्यूज़ चैनलों को मत देखें और अफवाहों पर मत जाएं। अगर आप एक जनप्रतिनिधि हैं, समाज सेवी हैं, तो समाज की सेवा करिए। जब सही वक्त आएगा तो किस्मत आपकी भी जगेगी और सही वक्त आपको सही जगह पे पहुंचा देगा। बस इसी भरोसे के साथ आप मेहनत कीजिए। मेरा भी आपके साथ जो सहयोग होगा मैं आपका सहयोग करूंगा वीडियो के माध्यम से, फ़ोन कॉल के माध्यम से। बस इसी तरह से अपना प्यार और संबंध बनाए रखिए ताकि हम लोग आगे बहुत दिनों तक एक दूसरे से जुड़े रहें और पल पल की खबरों से अपडेट रहें। Thank you.